आज मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था। मैंने 20 मिनट में कैसे खाना रेडी किया, आइए मैं आपको बताती हूँ। तो गाइज़ मैं है ना सुबह सुबह आलू बॉईल करके रख ली थी और आलू को छील लिया था। मैंने आज कश्मीरी आलू दम बनाया है और आइए मैं बताती हूँ कि मैंने कैसे बनाया 20 मिनट में खाना। मैंने है ना दो प्याज छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया और आलू को है ना ऐसे गोल छील के फ्राई कर लूँगी। मेरे पास आज बिल्कुल भी टाइम नहीं था गाइज़, मेरी मेड भी नहीं आई थी और कैसे कैसे मैंने खाना बना के रेडी किया है ना मैं ही जानती हूँ। एक तरफ मेरा आलू फ्राई हो रहा है, उसमें हल्दी डाल के मैंने आलू फ्राई किया और एक तरफ मैंने प्रेशर कुकर में जीरा, हींग, तेज़पत्ता और लाल मिर्चा को चटकने दिया। जब मेरा फ़ोरन चटक गया तो प्याज है ना छोटा छोटा आप टुकड़ा करोगे ना तो आपका प्याज है ना बहुत जल्दी गल जाएगा। मैंने प्याज को रेड करके उसमें जल्दी जल्दी सारे मसाले को मिक्स कर लिया। बेसिक जो मसाला होता है ना, हल्दी, नमक, मिर्चा पाउडर, गरम मसाला, जीरा, मरीच पाउडर, धनिया पाउडर, सबको मिक्स कर लिया। उसके बाद गाइज दस मिनट में खाना तैयार की हूँ। आज आज आपको विश्वास नहीं होगा। दही थोड़ा सा था, दही को मैंने फेंट लिया क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं था टमाटर पीसने के लिए, और उसमें जितना आलू बॉयल था सबको निकाल लिया। और यहाँ पे मैंने लहसुन अदरक को कूच के और प्रेशर कुकर में मैं प्याज के साथ गलने के लिए छोड़ दी हूँ। यहाँ पे मैं ना दही में ना थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च और कस्तूरी मेथी डाल रही हूँ। जो दही में आलू निकाला था ना, टमाटर मैं आज यूज़ नहीं करूँगी, दही डाल के ही सब्जी बनाऊँगी। उसके बाद थोड़ा सा मैंने मैगी मसाला ऐड किया था। टेस्ट इतना अच्छा आया था, मेरे हस्बैंड को तो विश्वास ही नहीं हो रहा था कि मैंने पाँच मिनट में, दस मिनट में ऐसा सब्जी तैयार करके दिया है। गाइस सच में अगर रात में भी आपको खाना बनाने का मन नहीं करे ना तो आप ऐसे खाना बना सकते हो। तो सुबह सुबह मतलब ऐसे भूज के उसके बाद सब्जी डाल के मैंने सीटी लगा दिया। थोड़ा सा मेरे पास दही बचा था तो मैंने सोचा रायता बनाऊंगी, इससे अच्छा मैं कढ़ी बना लेती हूँ क्योंकि दाल तो बना नहीं है। तो मैं मैं जैसे ही कढ़ी बनाने जा रही थी, मेरा है ना कैमरा ऑफ हो गया। कढ़ी जैसे नॉर्मल जो कढ़ी बनता है ना, बड़ी कढ़ी, बड़ी पंजाबी, वही वाला कढ़ी बना ली क्योंकि दाल बनाने का तो टाइम नहीं था, तो कढ़ी जल्दी बन गया। देखिए मेरा सब्जी बन के रेडी हो गया है गाइस। तो कैसा लगा मेरा सब्जी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। उसके बाद मैंने धनिया पत्ता डाल दिया है। धनिया पत्ता डालने के बाद मेरा सब्जी का जो टेस्ट आ रहा था ना बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो गया था। कश्मीरी आलू दम प्रेशर कुकर में आज बनाया है गाइज। मेरे पति तब तक आ गए और आने के बाद नीचे ना दूध रखा था, दूध ला के इन्होंने है ना बिना छन्ना से छाने उबलने के लिए डाल दिया। मैंने इन्हें डांटा भी। उसके बाद फिर मेरा कैमरा ऑफ हो गया रोटी पकाते पकाते। मैंने इनको पराठा दिया, प्याज का सैलेड बनाया, रोटी बन रोटी दिया, कढ़ी दिया और आलू कश्मीरी आलू दम दिया। अंश को पूड़ी छान दिया क्योंकि पूड़ी थोड़ा सा छान देने से बच्चे खुश हो जाते हैं। तो कैसा लगा मेरा वीडियो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हाँ, और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हो।